नमस्कार मैं हुने लाक्षी और आपका स्वागत है दे हिल्स साइट पर आज हम योगा करेंगे जो आपको सर्वाइकल स्पॉंडिलाइटिस से निजात दिलाए यह बिग्नर्स लेवल योगा है तो जिसने आज तक कभी कोई व्यायाम नहीं किया है वो भी इसे आसानी से कर स करते हैं तो पहला वाला है cat an cow जोसे हम कहते हैं मारजरी यासन और बितलासन तो शुरू करते हैं मारजरी असरों नहीं सम जाने के लिए आपको वज्रासन से शुरू करना है अपने कोहुनियों को घुटने के पास रहperformnaire की इस आपको पता चलेगा कि कितनी दूरी पर आपको पने हाथों पर रखना है, और एक बार और एक्सट्रा हाथ को देके, आप इस लेवल पर आएंगे. तो आपकी हाथ बिल्कुल आपके कंधों के नीचे होंगे, हम पेर ऐसे नहीं, पंजों पर नहीं रखेंगे, उन्हें नीचे रखेंगे. अब हमें अपनी गर्दन सीधी रखनी है, कमर को सीधा रखना है, पहले ही कमर को नीचे मोड़ना नहीं है, हमें सीधा रखना है सास भरते हुए हमें उपर की तरफ जाना है, और सास छोड़ते हुए हमें कमर को नीचे को लाना है और इस तरह से इसे पूरी तरह गोलाई में ले जाना है फिर से हमें सास लेते हुए उपर की दरब जाना है जो भी आपके लिए आराम दायक हो और फिर सास छोड़ते हुए नीचे आना है इस आसन को आप कम से कम दस बार जरूर करे अगर आपको शुरू में दिक्कत हो रही है कोई फर्ट नहीं पड़ता आप फिर से इसको ट्राय करे पांच बार से शुरू करे और बीच बीच में गैप लेकर इसे जरूर करे अब जो हम दूसरा आसन करने जा रहे हैं ये बहुत ही आसान है आपने इसको कई बार देखा होगा इसे हम स्फिंक्स की मुद्रा भी कहते हैं जो आपने पिरिमिद्स के पिरिमिद्स में जरूर देखी होंगी तो हमें बस इस तरह से लेटना है अपने पेरों को पेट के बल पे लेट कर हमें अपने हाथों को अपने कंधों के पास रखना है ठीक है और यहां से हमें सांस भरते हुए धीरे धीरे उपर की तरह आना है और हमें बस यहीं पे रहना है तास छोड़ते हुए आप नीचे आईए इस आसन से आपका ये पूरा हिस्सा खुलता है जो रुकावट आपके इस एरिया में आ रही है उसमें आपको आराम मिलता है और इसको हमें जादा करनी की जरूरत नहीं है सिर्फ वही दस मिनिट आप चाहे दिन में इसे तीन बार भ चाहरा कंधों में आ जाता है इस हिस्ते पर असरा आता है तो इस आसन को करने से आप इस हिस्ते को रिलाक्स कर रहे हैं नेक्स आब आम आते हैं नए आसन पर शेशांकासन अप्वोर्ड डॉड वह इसी का एक्सेंशन है जिसमें हम अपने हाथ रखेंगे यहां नीचे पूरा जोर अपनी हथेलियों पर डालते हुए पूरी तरह हम उठ जाएंगे तो हमारा हिप हवा में है और हम सामने की तरफ देख रहे हैं इसमें आपको अपनी गर्दन नहीं घुमानी है और सांस छोड़ते हुए बाजू का सहारा लेते हुए आप धीरे धीरे नीचे आए ध्यान रहें कि कंधें आपके नीचे हो ऐसे ऊपर ना चड़ें इनको नीचे की तरफ पुष्ट करना है और धीरे धीरे नीचे आएंगे शुरू में ये वाला आसन आपके लिए मुश्किल हो सकता है तो आप स्फिंक्स वाला इससे पहले जो हमने किया था उसी को करें ये वाला आसन आप धीरे धीरे मेभी एक महीने बाद शुरू करें जब आपके हाथों में और आपके पैरों में आपके कमर में वो शक्ति तो इसको सरलता से करने के लिए पहले आपको इस पोजिशन में हाना है पैरों को थोड़ा सा कोले और कमर को सीधा रखें ना कमर को गिरने दे इस तरह से ना उपर रखें बिलकुल सीधा अपने पेट को ना भी को कोशिश करिए कि वह रीड की हड़ी की तरफ जाए और हम कुछ movement में देनी हमें सिफ इसे 5 सेकंड से लेके 15 सेकंड तक होल्ड करना है धीर धीरे आप इस होल्ड को 30 सेकंड तक लेकर जा सकते हैं और फिर से अंदर लेकर आई और फिर यही चीज आप दूसरे हाथ और दूसरे पैट से करिए एक सीधी लाइन में कमर को हमेशा सीधा र अंदर लेकर आए एक बार हो जाने के बाद यह दोनों बार करने की वजह से यह एक बार होता है तो अब आप फिर से करेंगे और फिर दूसरी तरफ पे भी आप इसे करिए गर्दन नीचे रखिए कमर को सीधी रखिए और रिलाक्स इस आसन को भी आप तकरीबन दस बार जरूर करें 20 बार भी कर सकते हैं हर बार करने के बाद आपको 15 सेकंड का गैप लेना है यानि 10 बार किया उसके बाद आप 15 सेकंड का गैप लेंगे और इसे फिर से शुरू करेंगे तो इसे भी आपके पूरी ये रीजिन जो है स्ट्रॉंग होता है आपके कमर को आपके गर्दन को एक नया स्ट्रेंथ मिलता है जो हमें इस बिमारी से निजात पाने के लिए चाहिए अब हम एक और आसन करेंगे ये भी बहुत आसान है इसे हम कहते हैं फिश पोज तो इसको करने के लिए आपको लेट जाना है अपने हाथों को इस तरह से रखे आप अपने हिप के नीचे रखेंगे अपनी रीड की हड़ी के बिलकुल एंड पे यानि टेल बोन के एंड पे यहां लाने के बाद अपनी हाथों को अपनी कोहुनियों को अंदर की तरफ कर ले और हलके से अपने चाती को उपर उठाए सांस छोड़ते हुए आप नीचे आ जाए ध्यान रखे कि गर्दन सीधी रखे इस आसन में भी हमें जादा देर नहीं रुकना है क्यूंकि हमारी गर्दन पर अल्रेडी काफी स्ट्रेस है तो हमें इसे जादा से जादा पांच बार करना है जब आपको धीरे धीरे लगे य और आप देख रहे हैं दा हेल्थ साइट नमस्ते